हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-01 का लेसन नंबर 23 पढ़ने वाले हैं, जिसके अंदर में हम बात करेंगे व्यापार और सामंतवाद के ह्रास के बारे में। सामंतवाद का पतन किस प्रकार से हुआ, सामंतवाद का अंत किस प्रकार से हुआ, इसके रिलेटेड यहाँ पे टॉपिक हम पढ़ने वाले हैं। और ये जो पूरा पूरा सामंतवाद का जो टॉपिक है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप रफली के अंदाज़ा लगा के चलो कि अगर आप 10 क्वेश्चन पेपर को स्टडी करते हो ना, तो 10 में से 8 बार एक ही क्वेश्चन सामंतवाद से रिलेटेड टॉपिक्स रिपीट होते हुए आपको दिख जाएंगे, सामंतवाद के क्वेश्चंस रिपीट होते हुए दिख जाएंगे आपको। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आपको बहुत सावधानी से और ध्यान से पढ़ने की जरूरत है इस पूरे टॉपिक को। अब देखो, इस पूरे MHI-01 के अंदर में सामंतवाद का एक पूरा पूरा यूनिट है, पूरा एक ब्लॉग है जिसके अंदर में 5 से 6 लेसन्स आते हैं। अब उस लेसन्स की अगर पूरे श्रृंखला को पढ़ोगे तो आपको बहुत सारे टॉपिक कवर होते हैं, जिसके अंदर हमने पढ़ा था स्टार्टिंग में कि सामंतवाद होता क्या है, सामंतवाद कहते किसे हैं, अलग-अलग इतिहासकारों के नज़रिए से सामंतवाद है क्या, सामंतवाद का स्वरूप क्या है, कि सामंतवाद का विस्तार किस प्रकार से हुआ, लॉर्ड, किसान, अधिपत, नाइट्स, इनकी रोल क्या है सामंतवाद के अंदर में, इसके बारे में हमने पढ़ा था। तो बहुत सारी चीज़ें हमने पढ़ी, मतलब ऑलमोस्ट बहुत सारे टॉपिक्स को हमने कवर किया। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे सामंतवाद का पतन किस प्रकार से हुआ, सामंतवाद के पतन में क्या चीज़ें जिम्मेदार रहीं, उसके बारे में हम जानेंगे। बट यहाँ पे वीडियो आज का स्टार्ट करने से पहले आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है कि जितने भी लेसन्स मैंने पीछे सामंतवाद के टॉपिक में करवाया है वो सारे लेसन एक दूसरे से लिंक है, इंटरलिंक है। अब एक भी लेसन्स को आप छोड़कर स्किप करके आगे बढ़ोगे तो पहले वाला ना समझ में आएगा ना दूसरे वाला समझ में आने वाला है। तो आपको सारा लेसन्स की वीडियो एक बाय एक, एक एक करके सब देखना है, ठीक है। पूरा आपको MHI-01 के प्लेलिस्ट में जाना है, एक एक करके देखना है, जिससे आपको समझ में आएगा। और इस वीडियो के अंदर में भी यही प्रॉब्लम होने वाला है आपको, क्योंकि मैं सिर्फ ऊपर से ऊपरी ऊपरी पढ़ाने वाला हूँ पूरे इस लेसन के अंदर में, क्योंकि जितने भी टॉपिक्स यहाँ पे आने वाले हैं सारा मैं पहले ही पढ़ा चुका हूँ, तो आपको रफली यहाँ पे पढ़ाया जाएगा, तो आपको उसके लिए पीछे की वीडियोस भी देखनी पड़ेगी। एक रिक्वेस्ट रहेगा दोस्तों यहाँ पर आप सभी स्टूडेंट से कि अपना नोटबुक लेकर बैठें, जिससे आप सभी पॉइंट्स को नोट डाउन कर सके, लाइनिंग कर सके, आपको हाईलाइट कर सके, जिससे आपको समझ में आए और याद रहे बाद के लिए भी। और हमारे चैनल को बिल्कुल भी सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए हम अपना वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे हम समझते हैं सामंतवाद होता क्या है। तो सामंतवाद का सिंपल सा डेफिनेशन क्या है कि किसी भी ज़मीन पे किसी व्यक्ति को अधिकार देना कुछ शर्तों के साथ में सामंतवाद कहलाता है। अब वो व्यक्ति उस ज़मीन का क्या करेगा वो उसका उसकी प्रॉब्लम है। नॉर्मली क्या होता था सामंतवाद के अंदर में कृषि व्यवस्था, जैसी कृषि करवाई जाती थी किसानों के थ्रू, ठीक है, उन्हें कृषि करने के लिए दिया जाता था और उनसे बदले में टैक्स वसूला जाता था, ठीक है। तो इस तरह का प्रोसेस होता था सामंतवाद के अंदर में। अब देखो सामंतवाद का विस्तार होता चला गया धीरे धीरे समय के साथ में सामंतवाद विस्तार किया। अब एक ऐसा टाइम पीरियड आता है जहां पे सामंतवाद डिक्लाइन करना शुरू कर जाता है, ह्रास होना शुरू हो जाता है सामंतवाद का। तब वो टाइम पीरियड क्या है, किसके बारे में हम उस पूरे टाइम पीरियड के बारे में हम यहाँ पे स्टडी करेंगे। देखो अब यहाँ पे कई सारे इतिहासकारों के बारे में हम बात करेंगे।
जो सबसे पहले इतिहासकार रहते हैं जो सामंतवाद के बारे में बताते हैं वो आते हैं हेनरी। ठीक है, हेनरी के द्वारा सामंतवाद की अवधारणा को रखा गया था सबसे पहले कि सामंतवाद यूरोप में किस तरह से विस्तृत हुआ, यूरोप में किस तरह से सामंतवाद का विस्तार हुआ। तो अगर आप हेनरी के बारे में जानते हो तो हेनरी के बारे में हमने एक अलग से वीडियो के अंदर में प्रॉपर पढ़ा था कि हेनरी है कौन। हेनरी पिनेर इनका पूरा नाम है, जो बेल्जियम के इतिहासकार हैं। ठीक है, इन्होंने अपनी एक पुस्तक लिखी थी medieval cities their origin and revival of trade करके, ऐसा करके उन्होंने बुक लिखी। ठीक है, साथ साथ में उन्होंने एक और बुक लिखी थी economic and social history of medieval Europe. ठीक है, फिर एक और बुक उन्होंने लिखी थी मोहम्मद एंड सारमाल्य, ऐसा करके उन्होंने एक बुक लिखा था जिसके अंदर में पूरा सामंतवाद के बारे में तीनों बुकों के अंदर में बताया था हेनरी पिनेर ने। और इसके बारे में हमने हेनरी पिनेर के बारे में एक अलग से एक वीडियो के अंदर में पढ़ा था। ठीक है, आपको उस वीडियो को देखने की जरूरत है जिससे आप समझ पाओगे कि सामंतवाद का उदय किस प्रकार से हुआ, हेनरी पिनेर ने किस प्रकार से बताया, वो आप वहाँ पे बहुत अच्छे से रिलेट कर पाओगे। अब देखो, सामंतवाद के उत्थान और पतन के बारे में जो व्यापार का क्या रोल है, हेनरी पिनेर ने व्यापार को जोड़ते हुए, आर्थिक रूप से जोड़ते हुए सामंतवाद को समझाया था कि सामंतवाद होता क्या, आर्थिक संदर्भ में, इकोनॉमिकली संदर्भ में हेनरी पिनेर ने यहाँ पे सामंतवाद को एक्सप्लेन किया था। उन्होंने ये बताया था कि जो भूमध्य सागरीय क्षेत्र में होने वाला व्यापार है उसके थ्रू ही यूरोप के अंदर में कई तरह की सभ्यता पहुंचा। ठीक है, कई तरह की जो सामंतवाद का जो जरिया था ना यूरोप के अंदर में फैलने का, वो भूमध्य सागरीय व्यापार माना जाता है। भूमध्य सागरीय क्षेत्र के अंदर में होने वाला व्यापार एक जरिया बनता है यूरोप के अंदर में सामंतवाद का जाने का, ये माना गया। अब जैसे जैसे यूरोप का जो भूमध्य सागरीय का जो व्यापार क्षेत्र था वो धीरे धीरे बंद होता चला गया, अलग अलग तरह की प्रॉब्लम्स आती चली गई, जिसके कारण से क्या हुआ, सामंतवाद को पतन होने का आरंभ भी माना गया। ठीक है, अब देखो यहाँ पे जो भूमध्य सागरीय क्षेत्र था उसके उसका विस्तार होने से क्या था, उसका विकसित होना, विस्तार होने से फायदा क्या था कि संस्कृति का आदान प्रदान हो रहा था, आर्थिक स्थिति में सुधार लाया जा रहा था, सामाजिक जो स्थिति थी, मानव का जीवन व्यापन का जो तरीका था, जीवन व्यापन का जो स्तर था, उसके अंदर में परिवर्तन आता था, सुधार हो रहा था, ये सारी चीजें देखी गई। पर धीरे धीरे मुसलमानों के द्वारा कब्जा करना, ठीक है, पश्चिमी और जो मध्य स्थित सार्डिनिया ये जो जगह था उनके ऊपर में कब्जा करना, आक्रमण करना, उसके कारण से क्या हुआ, भूमध्य सागरीय व्यापार को रोक दिया गया और यहाँ से सामंतवाद का आरंभ या फिर पतन का तौर पे देखा जाता है। ठीक है, ये समझ में आता है। उसके बाद यहाँ पे देखो, यहाँ पे हेनरी पिनेर के द्वारा एक ये भी कहा गया, एक लाइन कहा गया, एक तरह से मान लो मुहावरा कहावत के तौर पे यूज किया गया हेनरी पिनेर के द्वारा, जिसके अंदर में कहा जाता है कि शहरी जीवन व्यक्ति को स्वतंत्र बनाता है। और यहाँ से सामंतवाद, इस लाइन के थ्रू सामंतवाद को यहाँ पे हेनरी पिनेर के द्वारा ये कहा गया कि सामंतवाद का पतन होने का कारण के तौर पे दिखाया गया इस लाइन को कि शहरी जीवन व्यक्ति को स्वतंत्र बनाता है। क्या रीजन क्या होता है कि देखो आप गाँव में रहते हो तो कई सारे रूल रेगुलेशंस होते हैं। मैं अपनी फैमिली का एग्जांपल देता हूँ, मैं दूसरे के बारे में बात नहीं कर सकता यहाँ पे, तो अपनी फैमिली के बारे में बात करूँ तो जो मेरी मम्मी जी हैं वो अगर गाँव में रह रही हैं तो उनको घूंघट करना पड़ता है बहुत बड़ा, ठीक है। बाकी जो सोसाइटी के अंदर में उठना बैठना है वो एक मतलब एक कल्चर के हिसाब से चल रहा होता है, ठीक है। चीज़ें हैं कि ये रूल है, रेगुलेशन है, उसके हिसाब से हमें फॉलो करना हो रहा होता है। पर अभी हम दिल्ली में हैं, ठीक है, तो दिल्ली में है तो यहाँ पे अपने रूल है, अपने रेगुलेशन है, क्योंकि सर सब कुछ जो भी काम करना है सब कुछ उनके हाथ में, तो उसके हिसाब से वो चीज़ों को अवॉइड करना पड़ता है, वहाँ पे टालना पड़ता है। तो मतलब क्या, एक जो शहरी व्यवस्था होता है वो व्यक्ति को स्वतंत्रता प्रदान करता है चीज़ों को करने के लिए। यहाँ पे घूंघट डालने की जरूरत नहीं है, यहाँ पे घर से बाहर निकलने से पहले सोचने की जरूरत नहीं है, क्योंकि सब कुछ आपके हाथ में, अगर आप नहीं निकलोगे तो कौन करेगा, ठीक है। इतना तो पैसे है नहीं कि आप नौकर रखे हो कि वो ला के दे रहा है आपको। पर गाँव में क्या होता है कि अगर आप गाँव के अंदर में हो तो आपको सोचना पड़ेगा, भूखे हो फिर भी आप बाहर नहीं निकल सकते, तो आपको उस चीज़ को सोच कर चलना पड़ेगा। धीरे धीरे चेंजेस हो रही हैं, बट फिर भी कई जगह पे ये चीज़ें अभी भी हैं। तो यहाँ पे हेनरी पिनेर के द्वारा इस चीज़ को पॉइंट आउट किया गया कि जो शहरी व्यवस्था होती है, जो शहरी जीवन होता है, वो व्यक्ति को स्वतंत्रता प्रदान करती है। अब देखो सामंतवाद के अंदर में क्या होता था कि एक पूरा ग्राम व्यवस्था बनाई जाती थी जिसके अंदर में एक व्यक्ति के द्वारा किसी दूसरे व्यक्ति को भूमि दी जाती थी, जमीन दी जाती थी, और उस भू के ऊपर में उसको क्या दिया जाता था, अधिकार दिया जाता था। उसके ऊपर कुछ अधिकार होता था शर्तों के साथ में। अब मान लो जो गांव वाले व्यक्ति है जिस जो खेती करेंगे उस खेत जमीन पर, वही पलायन कर गए, पलायन करके शहर की ओर चले गए, तो अब उस जमीन का क्या मोल रहेगा, वो तो खत्म होता चला जाएगा ना। तो यहाँ पर ही माना गया कि जैसे जैसे व्यक्ति स्वतंत्र हो रहा था उस तरह से सामंतवाद डिक्लाइन होता चला गया, गिरता चला गया, पतन की ओर चल बढ़ता चला गया सामंतवाद। ये हेनरी पिनेर के द्वारा माना गया। अब देखो यहाँ पे हेनरी पिनेर के बारे में मैंने थोड़ा सा बस बताया है, आपको और डिटेल में हेनरी पिनेर को जानना है तो सामंतवाद के टॉपिक के अंदर में मैंने हेनरी पिनेर को बहुत विस्तार से एक अलग से एक प्रॉपर वीडियो के अंदर में पढ़ा रखा है, तो आप उसको देखोगे जिससे आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा कि हेनरी पिनेर की क्या विचारधाराएं थी, ठीक है। और पीडीएफ भी आपको टेलीग्राम के ग्रुप में मिल जाएगा, तो आप डायरेक्टली वहां से भी जाके ले सकते हो। चलिए हम आगे बात करें। अब देखो हेनरी पिनेर के बाद एक दूसरे इतिहासकार आते हैं जिनका नाम है मॉरिस डॉब, ठीक है। मॉरिस डॉब करके आते हैं, आपके सारे बुक के अंदर में ही है, ये नहीं कि मैं अलग से कहीं से बता रहा हूँ। आपके बुक को खोलो, बुक के अंदर में ही सारे नाम मिलेंगे, सारे जो जो व्यक्ति हैं, इतिहासकार हैं, सबके बारे में आपको मिल जाएगा। मॉरिस डॉब के द्वारा क्या कहा गया, मॉरिस डॉब का अगर देखोगे तो 1946 में मार्क्सवादी आर्थिक इतिहासकार के तौर पर कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय के थ्रू उन्होंने अपनी बुक पब्लिश करी, जिसके अंदर में सामंतवाद के पतन के बारे में उन्होंने अपना विचार सबसे पहले प्रकट किया था। इनकी बुक का क्या नाम था, studies in the development of capitalism, ठीक है। इसके अंदर में उन्होंने सामंतवाद का पतन किस प्रकार से हुआ, ठीक है, डॉब ने ये प्रकाशित किया पतन को। यहाँ पे बहुत विस्तार से उन्होंने सामंतवाद के पतन को बताया। इनकी बुक का जो टाइम पीरियड था पब्लिश होने का 1946, 1946 के अराउंड में इनकी बुक पब्लिश हुई थी। बुक का नाम एक बार याद रखना, studies in the development of of capitalism, इस तरह करके इनकी बुक थी, ठीक है, जिसके अंदर में उन्होंने सामंतवाद के पतन का विचार और सबके सामने रखा था। इन्हों इनका ये मानना था कि व्यापार, जैसे हेनरी पिनेर ने व्यापार को बहुत मुख्य स्रोत मान के चला कि जैसे भूमध्य सागरीय व्यापार जहाँ पे बंद हुआ वहाँ से सामंतवाद का पतन होना शुरू हुआ। पर यहाँ पे डॉब, मॉरिस डॉब कहते हैं कि व्यापार के कारण से, व्यापार को सामंतवाद का कारण ये मानकर नहीं चलते कि व्यापार के कारण से सामंतवाद का पतन हुआ, ये नहीं मानते हैं। ये कहते हैं व्यापार जैसी जो आर्थिक स्थिति है इससे क्या होता था, दास प्रथा सामंतवाद के अंदर में पूंजीवादी कायम करने कर, मतलब करने में मदद करती थी। जैसे जो व्यापार जैसी, जो व्यापार जितना ज़्यादा फलेगा फूलेगा उतना ज़्यादा दास प्रथा को आगे बढ़ेगा, ठीक है, दास व्यवस्था आगे बढ़ेगा, दास व्यवस्था भी फले फूलेगा। दास व्यवस्था अगर फले फूलेगा तो सामंतवाद पूंजीवाद पूंजी व्यवस्था को कायम रखने में मदद करेगा। ये इनका लॉजिक था, इनका ये मानना था। सोल सत्रहवीं और अठारहवीं शताब्दी के अंदर में जो यूरोप और यूरोप के अंदर में जो व्यापार व्यवस्था था उसका पुनरुत्थान किया गया, वापस से री मतलब स्टार्ट हुआ, पूरा पूरी तरीके से चलना शुरू हुआ और वो सामंतवादी व्यवस्था का पतन होने का कारण उसको बिल्कुल नहीं मानते व्यापार को, ठीक है। साथ साथ में यहाँ पे ये बताते हैं कि दूसरी कृषि दास व्यवस्था का जन्म हुआ, जब मतलब यूरोप के अंदर में सत्रहवीं और अठारहवीं शताब्दी के अंदर में दोबारा से जब दास व्यवस्था शुरुआत होता है, व्यापार व्यवस्था दोबारा से जब शुरुआत होता है, तब वहाँ पे ये माना जाता है कि ये क्या करता है, कृषि दास व्यवस्था को जन्म देता है। अब देखो, जब आपकी इकोनॉमी, मान लो अभी एग्जाम्पल लेके चलते हैं पाकिस्तान का, पाकिस्तान का इस समय में करंट इकोनॉमी बहुत ज़्यादा गिर चुकी है, ठीक है। गिरने के कारण से क्या हुआ, जो पढ़े लिखे लोग थे उनके पास भी नौकरी नहीं है। तो पहले एक स्टैंडर्ड था कि भैया अगर तुमने एमए कर रखा है या ये कोर्स कर रखा है तो आपको इतने हज़ार की नौकरी मिलेगी, इतने लाख के पैकेज पे आपको नौकरी मिलेगी। पर अब अगर आपकी इकोनॉमी गिर चुकी है, बहुत ज़्यादा गरीबी आपके देश के अंदर में है, तो वहाँ पे आपकी डिग्री नहीं देखी जाएगी, वहाँ पे आपको बस काम मिलेगा कि आपको अपना पेट भरना है तो आप ये वाला काम करो और डिग्री को भूल जाओ। तो उस कंडीशन के अंदर में क्या होता है कि लोग दास बनते चले जाते हैं, एक तरह से नौकर बनते चले जाते हैं, स्टैंडर्ड खोते हैं, नौकर बनते चले जाते हैं। तो सेम चीज़ यहाँ पर भी देखा गया, जब सत्रहवीं अठारहवीं शताब्दी के अंदर में व्यापार व्यवस्था वापस से स्टार्ट होता है, पुनरुत्थान होता है व्यापार का, ठीक है। पुनरुत्थान होने के कारण से क्या होता है कि जो किसान दास थे उनकी व्यवस्था का जन्म होता है, नई किसान व्यवस्था का जन्म होता है, ये माना गया किसान दास व्यवस्था, ठीक है, कृषक दास व्यवस्था जिसको हम कहते हैं, कृषक दास व्यवस्था। कृषक दास व्यवस्था क्या था कि जो खेती तो करते थे पर वो भी दास के मुकाबले उनके पास ज़्यादा अधिकार नहीं होते थे, उनको भी दास के समान ही ट्रीट किया गया, ठीक है। कृषि दास प्रथा सामंतवाद का प्रमुख लक्षण माना गया कि सामंतवाद जब तक जीवित है जब तक कृषि दास व्यवस्था जीवित है, क्योंकि कृषक है तो खेती करेगा, क्योंकि सामंतवाद, देखो अब सामंतवाद को कृषक से कैसे जोड़कर देखा जाता है कि सामंतवाद, जैसे सामंतवाद का उदय होने का मेन रीजन क्या रहता है कि भूमि, भूमि पे अधिकार देना, तो उस भूमि पे खेती कौन करेगा, तो एक किसान ही तो करेगा ना खेती। अब वो किसान ही नहीं है तो सामंतवाद अपने आप पतन होता चला जाएगा। पर जहां पे हम बता रहे हैं कि कृषि दास है तो मतलब सामंतवाद भी है, ठीक है। तो जब तक कृषि दास रहेगा तब तक सामंतवाद रहेगा। अब कृषि दास का रोल क्या होता है इसके अंदर में, तो कृषक ने क्या किया, खेती किया, खेती करने के बाद क्या हुआ, अनाज का उत्पादन हुआ, उसके ऊपर में क्या करेगा वो टैक्स भरेगा। टैक्स किसको दे जाएगा वो, तो डायरेक्ट अधिपति को जाएगा, लॉर्ड को जाएगा। तो इस तरीके से वो दोनों का एक दूसरे से चैन बनता चला जाता है, ठीक है। और इसी चैन को हम सामंतवाद के तौर पर देखते हैं, ठीक है, समझ में आता है। तो यहाँ पे मॉरिस डॉब ने बोला कि देखो उस टाइम पे व्यापार व्यवस्था वापस से स्टार्ट हो रही है, तो उसके कारण से तो हम ये मान सकते हैं कि कृषि दास व्यवस्था भी बढ़ा होगा। अगर कृषक दास व्यवस्था बढ़ रहा है, किसानों के अंदर में दास व्यवस्था की प्रवृत्ति बढ़ रही है, तो ये हो ही नहीं सकता कि सामंतवाद का पतन हुआ होगा उस टाइम पर, और ये रीज़न रहा होगा, ये मानकर चलते हैं, ठीक है, समझ में आता है। यहाँ पे डॉब ने, जो मॉरिस डॉब थे, इन्होंने सामंतवाद के पतन के लिए अंदरूनी संकट को भी जिम्मेदार ठहराया, जो अंदर की जो कला होती है उसको भी जिम्मेदार मान के चलते हैं। सामंतवाद के अंदर में धर्म युद्ध जैसी जो चीज़ें थी, धर्म को लेकर जो लड़ाई झगड़े हो रहे थे, उसको भी एक रीज़न उन्होंने वो मानकर चलते हैं।
अरबों को यूरोप से भगाकर अपने क्षेत्र में धकेल दिया। जैसे अरब जो लोग थे यूरोप में जब एंटर कर रहे थे, अरबी लोग जो, उनको यूरोप धक मतलब उनसे लड़ाई होकर उनको भगा दिया गया था, ठीक है। वो धर्म योद्धा व्यापारी बनते हैं, आगे चल के वो विलासिता की वस्तुएं यूरोप में सेल करने लगते हैं, ठीक है। जो अरबी लोग थे, अरब के जो लोग थे, वो व्यापारी के तौर पर ट्रीट किए जाने लगते बाद में, और विलासिता लग्जरी जो गुड्स होते हैं वो बेचना शुरू करते हैं बहुत कीमती ऊंची कीमतों पर। और जो यूरोप के जो अधिपति थे, जो लॉर्ड थे, वो क्या करते थे, उन वस्तुओं को खरीदने के लिए, ठीक है, किसी भी हद तक जाने के लिए तैयार थे, ऊंची से ऊंची मूल्य देने के लिए तैयार थे। अब देखो, कोई भी वस्तु आप खरीद रहे हो और ज़्यादा से ज़्यादा पैसा देने के लिए तैयार हो, तो ज़्यादा से ज़्यादा पैसा कहाँ से आएगा भाई, आप कमा तो रहे नहीं, तो आप क्या करोगे, टैक्स बढ़ा दोगे, टैक्स ज़्यादा से ज़्यादा लोगे, और लोग भी जब एक तरह से परेशान होंगे तो टैक्स देना बंद कर देंगे। और वो भी एक रीज़न माना गया कि ये सामंतवाद का पतन का कारण बनता है। अब देखो, सामंतवाद का पतन होने का कारण क्या देखा गया इनके जॉर्ज मॉरिस डॉब के हिसाब से, कि जब धर्म योद्धाओं को यूरोप से भगाया गया, ठीक है, जो लोग थे, जब जो मुस्लिम लोग थे, इस्लामिक लोग थे, जो यूरोप के अंदर में एंट्री कर रहे थे भूमध्य सागरीय व्यापार के थ्रू, तो उनको जब बंद कर दिया गया व्यापार का रास्ता और उनको भगाया गया जब वहाँ से, तो उसके बाद वो क्या किए, लग्जरी आइटम बेचने लगे, ठीक है, विलासिता की वस्तुएं बेचने लगे। और किसको बेच रहे थे वो, तो यूरोप में ही बेच रहे थे। वो अपने आप को धर्म योद्धा की जगह पे व्यापारी के तौर पे कन्वर्ट किया, और वही उनका प्लस पॉइंट रहता है कि जिसके कारण से वो अपने आप को स्टेब्लिश कर पाते हैं और ज़्यादा कीमतों पर अपने वस्तुओं को बेच पाते हैं। और जो यूरोपीय लोग थे वो उस चीज़ों को खरीदने के लिए, उन वस्तुओं को खरीदने के लिए क्या करते थे, ज़्यादा से ज़्यादा कीमत देने के लिए रेडी थे, और वहीं से सामंतवाद का पतन देखा जाता है, ठीक है, समझ में आता है। एक यहाँ पे जॉर्ज डॉबी के द्वारा, ठीक है, जॉर्ज सॉरी मॉरिस डॉब के द्वारा एक रीजन और बताया जाता है कि जो शहरी व्यवस्था था, शहरी केंद्रों का पुनरुत्थान हुआ, वापस से जीवित किया गया जो शहरी केंद्र ना, वो भी एक कारण बनता है सामंतवाद के पतन का। अब क्यों, देखो शहरों के अंदर में क्या हुआ कि जैसे जैसे शहर बस रहे थे, आज हम दिल्ली में रहते हैं, ठीक है, कहीं भी रहो, किसी भी जगह पे रहते हैं, हम दिल्ली में रह रहे हैं, तो दिल्ली क्या एक बड़ा शहर है, ठीक है। इनका इसका रीज़न क्या है कि दिल्ली के अंदर सारी सब सुविधाएं हैं। अब लोग अलग अलग जगह से पलायन कर रहे हैं, आपके घर के आसपास, आपके गांव के ज़्यादा ज़्यादा आपके रिलेटिव ही होंगे, जो दो चार आपके घर के आसपास में दो चार रिलेटिव होंगे आपके, पर आपके इलाके के जो लोग हैं वो पलायन करके यहाँ पे आके बसे हुए हैं और अलग अलग जगह के लोग आकर पलायन करके आके बसे हुए हैं। तो रीज़न क्या है कि वो एक जगह से दूसरी जगह पलायन किए, किसी ना किसी कारण से सबका अपना अपना रीज़न रहा होगा, उसके कारण से वो पलायन करके आ गए। तो यहाँ पे रीज़न ये रहता है कि जब किसान इस तरह से करने लगे तो कृषि व्यवस्था को बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ। अब कृषि करने के लिए जो व्यक्ति नहीं है तो टैक्स कौन भरेगा, किस चीज़ का टैक्स भरेगा, तो वहाँ पे भी सामंतवाद का पतन होने का कारण माना गया शहरी केंद्रीय व्यवस्था को, ठीक है। ये समझ में आता है दोस्तों आपको यहाँ पर। तो ये सारा कुछ यहाँ पे हम बताते हैं। उसके बाद आप आगे हम जो पढ़ते हैं उसके अंदर में जॉर्ज डूबी का आ जाता है कि जॉर्ज डूबी ने किस तरह से बताया, जॉर्ज डूबी का क्या मानना था, उनका लॉजिक क्या था। तो जॉर्ज डूबी ने एक पुस्तक लिखी जिसका नाम था rural economic and country life in the social medieval west इस तरह से उन्होंने एक बुक लिखी थी। दूसरी बुक उनकी और थी early growth of European economy, ठीक है, ये दो बुक लिखी जिसके अंदर उन्होंने सामंतवाद के पतन का विचारधारा उन्होंने सबसे सबसे सबके सामने रखा। जॉर्ज डूबी ने, ये तीसरे इतिहासकार है जो सामंतवाद के पतन को समझा रहे हैं, ठीक है। इन्होंने दो बुक लिखी थी, इसके अंदर में उन्होंने सामंतवाद के पतन की विचारधारा सबके सामने रखी कि किस तरह से सामंतवाद का पतन हुआ। इनका ये मानना था कि पश्चिमी यूरोप के मध्यकाल के में जो श्रम और भूमि का क्षेत्र जो था उसका आंतरिक विकास के ऊपर में ध्यान दिया गया और इस, इस इसके ध्यान देने के कारण से क्या हुआ, इसको परिवर्तन का परिवर्तन के तौर पर माना, माना, माना गया कि इसके कारण से क्या हुआ, परिवर्तन हुआ, ठीक है। और श्रम की प्रक्रिया धीरे धीरे होने वाले बदलावों के ग्रामीण को पूरी तरह से बदल दिया। जैसे अब जैसे जैसे लोग मेहनत कर रहे थे तो जो ग्रामीण क्षेत्र का विस्तार था, जो ग्रामीण क्षेत्र का जो स्वरूप था उसके अंदर में चेंजेस आना शुरू होता है, ठीक है। जो कृषक वर्ग था वो आपसी अंतर बढ़ता चला गया, कृषक वर्गों का जो अंतर था वो बढ़ता चला गया और दूसरी ओर जो अधिपति वर्ग था उसके अंदर में अंतर बढ़ता हुआ चला गया। अब देखो अंतर किस प्रकार से था, अब देखो जैसे जैसे शहर बसता चला गया, अब देखो शहर के क्या बेनिफिट और क्या नुकसान थे या सामंतवाद के टाइम पर शहर बसता चला गया तो पहला नुकसान तो ये रहा कि पलायन होना शुरू हुआ, पलायन होना शुरू हुआ। उसके बाद में नुकसान क्या हुआ कि किसान जो टैक्स देते थे टैक्स कम होता चला गया, ठीक है। जो अधिपत थे, अधिपत के ऊपर पूरी भूमि का अधिकार होता था, पर अधिपत के जो अधिकार थे वो छूटते चले गए। अधिकार क्या होते हैं, छूटते चले गए। अधिकार छूटते क्यों चले गए, क्योंकि जो मातहत थे जिनके हाथ में कंट्रोल होता था पूरी जमीन का, ठीक है, वो क्या हुआ, वो अपने कंट्रोल अपने हाथ में पूरी तरह से लेने लगे, ठीक है। और क्या हुआ, टैक्स चोरी जैसी चीजें आने लगी सामने। टैक्स चोरी जैसे कैसे, किसानों से कई बार क्या होते थे, मातहत क्या करते थे, ले लेते थे, टैक्स ले लेते थे, पर वो अधिपत को टैक्स देते ही नहीं थे, जिसके कारण से टैक्स चोरी जैसी चीजें आने लगी। धीरे धीरे क्या हुआ कि जो जो कब्जा किया जाता था जमीनों पे वो मातहत के द्वारा पूरी तरह से अपना लिया जाता था, पर अधिपत को धीरे धीरे अपना कंट्रोल खोना पड़ा, जिसके कारण से भी यहाँ पे सामंतवाद का पतन का हम यहाँ पे कारण देखते हैं और ये जॉर्ज ड्यूबी के द्वारा यहाँ पे सामंतवाद का कारण बताया गया, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे समझ में आता है। तो ये पूरा चैप्टर के अंदर में हम तीन अलग अलग इतिहासकारों के बारे में ही पढ़ते हैं, जिसके अंदर में पहले पहले तो आ जाता है पिनेर, ठीक है, दूसरे बाद आते हैं यहाँ पे डॉब, मॉरिस डॉब और जॉर्ज ड्यूबी, ठीक है। तो ये तीनों इतिहासकारों के बारे में हमने यहाँ पे पढ़ा। इससे पहले भी हमने जॉर्ज ड्यूबी के बारे में, हेनरी पिनेर के बारे में पढ़ चुके थे, तो आपको उन वीडियो को भी देखने की जरूरत है जिससे आपको समझ में आए कि क्या था, किस तरह की इनकी सामंतवाद की विचारधारा थी, ठीक है। तो इस पूरे यूनिट के अंदर में, इस पूरे यूनिट जो सामंतवाद का था, यहाँ पे ये यूनिट खत्म होगा, ठीक है। नेक्स्ट हमारा चौबीसवां चैप्टर स्टार्ट होगा और इस पूरे चैप्टर के अंदर में यही क्वेश्चन बनकर आता है कि सामंतवाद का पतन का कारण क्या है, सामंतवाद का पतन किस प्रकार से हुआ, ठीक है। सामंतवाद के एक पतन के अंदर में व्यापारिक भूमिका को बताइए, प्रौद्योगिकी की भूमिका को बताइए, ठीक है, ग्रामीण परिदृश्य के रूपांतरण कीजिए, इस तरीके से समझाया जाता है। नॉर्मली एक मेनली अगर कंक्लूजन देखोगे इस पूरे चैप्टर का तो ये निकल कर आता है कि जो सामंतवाद का पतन का जो सबसे बड़ा कारण रहता है वो शहरी व्यवस्था को माना गया कि जैसे जैसे शहर का विकास हुआ उस तरह से सामंतवाद अपने पतन की ओर बढ़ता चला गया, ठीक है। जो व्यापार व्यवस्था का जिस तरह से रुकना या फिर विस्तार होना, उसके कारण से सामंतवाद अपने पतन की ओर बढ़ता चला गया। ये यहाँ पे कंक्लूजन निकल कर आता है इस पूरे चैप्टर का। यहाँ पे मैं वीडियो को एंड करूंगा, बट एक रिक्वेस्ट रहेगा आप सभी व्यूवर्स से जो भी हमारे वीडियो को देख रहे हैं, यहाँ पे रिक्वेस्ट ये करूंगा दोस्तों कि आपके एक एक लाइक शेयर सब्सक्राइब से हमें मोटिवेशन मिलती है कि हम और अच्छी वीडियो बना सकें और हम और ज़्यादा मेहनत कर सकें और हम आपके तक अच्छी क्वालिटी में वीडियो लेकर आ सकें। तो फ्रेंड्स यहाँ पर रिक्वेस्ट करूँगा कि हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। हमारे दोनों चैनल को आपको सब्सक्राइब करना है, The E Nub और नब इन्फो को भी। नब इन्फो पे आपको कॉलेज से रिलेटेड सारी अपडेट आपको टाइम टू टाइम मिलती रहेंगी और The E Nub पे सारी एकेडमिक जो कोर्सेज होती हैं आपकी वो यहाँ पे करवाई जाती हैं। तो फ्रेंड्स लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। Bye bye, take care, all the best and thank you so much for watching me, thank you so much for listening me. Bye bye, take care, all the best.